hello friends, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। और देखिए आज हम इस प्याज की बोरी से क्या बनाएंगे। पहले तो हमें इसके इस तरीके से जो इसमें धागे हैं उनको निकाल लेना है और इसके लिए हमने बीच में से एक बार बोरी को कट करके सीधा कर लिया है और उसके इस तरीके से हम धागे खींचते हुए इनको निकाल देंगे। देखिए जब हम इन धागों को निकाल दिया है और यहाँ पर मुझे तीन कलर के इस तरीके के पतले से धागे मिल गए हैं। अब मैं इनका यूज़ करके आपको एक बहुत ही सुंदर चीज़ बनाना सिखाऊंगी। देखिए जो रेड कलर का धागा है हम इसका यूज़ करेंगे। यहाँ पर मैंने इनको बीच सेंटर से पकड़ा है और हमें एक बैंगल्स लेना है। बैंगल्स में हमें इस तरीके से उसको लेते हुए एक नॉट लगा देनी है। आप ध्यान रखिए आपको बैंगल्स कांच की नहीं लेनी है, क्योंकि अगर कांच की होगी तो टूटने का डर रहेगा। और देखिए यहाँ पर जो येलो और ब्लू कलर के धागे थे उनको मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, क्योंकि हम इनसे भी अभी इसी पर एक डिज़ाइन बनाएंगे। देखिए यहाँ पर मैंने उन दो कलर को भी इस तरीके से कट कर लिया है। ये एक बहुत ही अच्छी और बहुत सुंदर चीज़ बनेगी जिसका यूज़ आप बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। देखिए हम घर में रखी हुई चीज़ों का किस तरीके से यूज कर सकते हैं। देखिए जैसी हमने नीचे उसमें नॉट लगाई थी उसी तरीके से हमें इन येलो कलर और ब्लू कलर के धागों से यहाँ पर इस तरीके से नॉट लगाते हुए डिज़ाइन बना लेनी है। क्योंकि मेरा येलो कलर कम था इसलिए मैंने उससे सिर्फ तीन ही नॉट लगाकर इस तरीके से बनाया है और ब्लू कलर ज़्यादा था उसका मैंने ज़्यादा यूज़ किया है। आपके पास जो भी कलर हो वो आप अपनी इमेजिनेशन के हिसाब से इसमें कर सकते हैं। अगर आपके पास रेड कलर ज़्यादा है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास रेड कलर कम ही था इसलिए मैंने उसका यूज़ यहाँ पे नहीं किया है। और देखिए मैंने येलो कलर तीन जगह लगाया है और जो बाकी की जगह थी उसमें मैंने इस तरीके से ब्लू कलर लगा दिया है। बस हमें ध्यान ये रखना है कि ये नॉट हमेशा ऊपर की तरफ ही लगानी है, जिससे कि ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। और आप भी ज़रूर बनाइए और कमेंट्स करके मुझे बताइए आपने किस तरीके से बनाया है। और देखिए हमने इसमें सब में इस तरीके से नॉट लगा दी है और हम इनको अच्छे से टाइट खींच देंगे क्योंकि ये अच्छे से फिक्स हो जाएंगी। और देखिए अब हमें इनको एक शेप में देते हुए इस तरीके से कट कर देना है। और मैंने जो एक्स्ट्रा धागे इसमें से निकल रहे थे उनको कट कर दिया है और जो नीचे भी एक्स्ट्रा है हम उसको भी कट कर देंगे।
अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए इसमें जो नॉट लगाई थी हमें उसके ऊपर कुछ भी थोड़ा सा डिज़ाइन बना लेना है। आपके पास जो भी हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, कोई लेस है तो वो लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं मिरर लगा रही हूँ, मैंने इनको फेविकॉल से लगाया है। अगर आपके पास ग्लू गन है तो आप उसका यूज़ कीजिए। और देखिए यहाँ पर जो बड़ी वाली नॉट थी उस पर मैंने यहाँ पर तीन पॉम पॉम लगा दिए हैं, वो भी देखने में बहुत सुंदर लग रहे हैं। आपके पास कोई फ्लावर हो तो आप वो लगा सकते हैं। और देखिए हमारा DIY बनकर तैयार हो गया है। और यहाँ पर देखिए प्याज की बोरी से हमने एक कितना सुंदर DIY बनाया है और उसका यूज़ देखिए हम किस तरीके से करते हैं। मैंने यहाँ पर अपने घर के कॉम्ब लिए हैं और उनको हमने इस तरीके से इनमें सेट कर दिया है। और आप भी ज़रूर बनाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए और कमेंट्स करके बताइए आपको कैसा लगा है। Okay bye, thanks for watching my video.